नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आयुर्वेद का एक ऐसा विशेष महत्व भारत में है और भारत के साथ-साथ हम देख रहे हैं कि दुनिया भर में आयुर्वेद का महत्व जो है आ, जाना जाने लगा है। और इस बार जो है आ, हम बात करेंगे आयुर्वेद को लेकर और इसके लिए हमारे स्टूडियो में हमारे साथ उपस्थित है क्षेत्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान के डॉ .मिलिंद सूर्यवंशी, जो कि प्रभारी सहायक निदेशक है, और इनसे हम जानेंगे कि हर साल जो है क्षेत्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान द्वारा आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है। इस साल का आठवां आयुर्वेद दिवस है और इस को लेकर क्या गतिविधियां संस्थान की ओर से की जा रही है। तो सबसे पहले मैं स्वागत करती हूँ सर आपका। और मेरा यही सवाल है कि ये आयुर्वेद दिवस जो होता है वो क्यों और कब से मनाने मनाया जा रहा है, क्या बताओगे?
नमस्कार मैडम। मनाया जाए। ये बड़ी अच्छी बात है कि आयुर्वेद दिवस के उपलक्ष्य में हम लोग आज चर्चा के दौरान आपने मुझे आमंत्रित किया, इसलिए मैं आपका स्वागत और धन्यवाद करता हूँ। और सभी दर्शकों को मैं इसकी शुभकामना भी देना शुरू करूँगा, क्योंकि आयुर्वेद दिवस वो ऐसा दिवस है जिसमें हम लोग धनतेरस के दिन आयुर्वेद दिन मनाते हैं। उससे ये मानना है कि आयुर्वेद के प्रणेता भगवान धन्वंतरी का जन्म धनतेरस के दिन हुआ, इसलिए धनतेरस के दिन हम आयुर्वेद दिन मनाते हैं। और अभी मतलब इस वर्ष हम पूरे महीने में उसकी अनेक ऐसी गतिविधियों के साथ ऐसे कार्यक्रम का आयोजन किए हैं जो पूरे महीने भर उसका चलेगा। जैसे हेल्थ कैंप लेना है, शिविरों का आयोजन करना है, स्कूलों में और कॉलेजों में छात्रों के लिए उनका अवेयरनेस बढ़ना चाहिए, इसके लिए व्याख्यान लिए हैं, बहुत सारे लेक्चर्स का आयोजन किए गए हैं। गवर्नमेंट कॉलेजेस में हमने उसका गवर्नमेंट जो जितने भी हमारे कॉलेज है, कार्यालय हैं, ऑफिसेस हैं, उसमें भी हमने उसका लेक्चर रखने का आयोजन किया गया है, प्रदर्शनी का आयोजन किया है। बहुत सारी ऐसी स्पर्धा हैं जिनका हमने आयोजन किया है जिसमें आयुर्वेद के छात्र हो, बाकी आयुर्वेद के अतिरिक्त जितने भी छात्र हैं उनका भी सहभाग उसमें होता है। आजकल फार्मेसी कॉलेज के लोगों को का भी सहभाग हम लोगों को मिल रहा है। बहुत सारे कॉलेजेस में, एयरपोर्ट में, रेलवे स्टेशन पे गवर्नमेंट के कॉलेजेस है, उसमें हम लोग बहुत सारी स्पर्धाओं का आयोजन कर रहे हैं। इससे ये एक ज़रूर होता है कि हम आयुर्वेद के प्रति लोगों को अवेयरनेस पैदा करें, उनमें जागरूकता फैलाएं और आयुर्वेद की जो दिन प्रतिदिन भारत में ही नहीं तो पूरे विश्व में जो आज मतलब उनको एक तरीके का एहसास होने लग गया है सबको कि आयुर्वेद ही ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसका हमने अनुपालन करना है, जिससे हम स्वस्थ रह सकते हैं। और भारत सरकार का ये प्रयास है कि आयुर्वेद के सिद्धांत और दवाएँ दोनों का हम प्रचलन अपने ज़िंदगी में लाए और पूरे समाज को, देश को स्वस्थ बनाए।
बिल्कुल। आ, क्या मंत्रालय जो होते हैं या सरकार का इसमें कुछ योगदान रहता है?
मैडम, आपको बता दें कि हमारा जो संस्थान है वो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत आता है, भारत सरकार के अंतर्गत आता है। और भारत सरकार के अंतर्गत हमारा हमारा जो संस्थान है वो खास करके अनुसंधान की गतिविधियों को पूरा करता है। आयुर्वेद की गति, आयुर्वेद में जो अनुसंधान है उसकी गतिविधि को कर, पूरा करता है। मैंने इसलिए कहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत या आयुष मंत्रालय के अंतर्गत जैसा आयुर्वेद में चिकित्सा संस्थान है वैसे ही बाकी चिकित्सा संस्थान भी हैं, जैसे सिद्धा अनुसंधान संस्थान, होम्योपैथी अनुसंधान संस्थान या योग का अनुसंधान संस्थान, ये बाकी अनेक परिषद है जिसके तहत हम लोग अनुसंधान करते हैं। तो मुझे बड़ा गर्व हो रहा है कि आयुर्वेद का अनुसंधान संस्थान nagpur शहर में है। महाराष्ट्र में ऐसे तीन अनुसंधान संस्थान हैं, एक मुंबई में है, दूसरा पुणे में है। पुणे का जो अनुसंधान संस्थान है वो मेडिसिनल प्लांट की ओर रिसर्च करता है। मुंबई और nagpur का अनुसंधान संस्थान जो है वो क्लिनिकल रिसर्च, जिसको हम बोल सकते हैं कि डायरेक्टली मरीजों पर हमारा अनुसंधान होता है। मतलब जितने भी हमारी आयुर्वेदिक दवा है, जो क्लासिकल आयुर्वेदिक दवा है, उनका हम आ, मतलब आ, फिर से आ, आज के बायो पैरामीटर्स जितने भी हैं उन पर इस्तेमाल करके उसमें चिकित्सा पद्धतियों का अवलोकन करते हैं, उसका परीक्षण करते हैं और उनके जितने भी सेफ्टी डाटा हैं या उनके इफिकेसी के डाटा हैं उसको पब्लिश भी करते हैं। तो उससे ये फ़ायदा होता है कि लोगों का एक विश्वास बढ़ता है कि ये पुरानी जो दवाएँ हैं उसमें एक तो सेफ्टी है, इफेक्टिव भी है। इस तरीके का साइंटिफिक कम्युनिटी को हम लोग वो प्रयास करते हैं कि साइंटिफिक पैरामीटर पर साइंटिफिक कम्युनिटी को कन्विंस कर सके, लोगों को प्रमाण के साथ हम बता सके कि इसकी उपयोगिता क्या है।
बिल्कुल।
ये पहला हमारा कारण होता है।
क्षेत्रीय आयुर्वेदिक संस्थान जो है हर साल जो है आयुर्वेद दिवस मनाता है, तो इस साल जो है मतलब आयुर्वेद दिवस मनाया जा रहा है, तो ये आठवां आयुर्वेद दिवस है। तो इसके तहत जो है अलग-अलग थीम हर साल होती है, तो इस साल की थीम क्या है और किस तरह से ये काम शुरू है?
जैसा कि आपने जाना कि मैं आयुर्वेद के बारे में यदि हम बता सकते हैं तो पिछले साल मतलब 2022 में इसका थीम था हर घर हर दिन आयुर्वेद, घर घर आयुर्वेद, ऐसा था। इस बार हमने कहा कि हर दिन हर किसी के लिए आयुर्वेद। जैसा जी ट्वेंटी में आपने कहा होगा वसुधैव वसुधैवम कुटुंबकम, मतलब वन अर्थ वन फैमिली, ये चीज़ें देखी गई हैं।
आयुर्वेद भी वैसे ही है कि ये हर किसी के लिए आयुर्वेद है। मतलब हर किसी का मतलब ये होता है कि सभी इंसानों के लिए नहीं, मनुष्य प्राणियों के लिए तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ पशु के लिए भी आयुर्वेद है, वनस्पतियों के लिए भी आयुर्वेद है, जिसको हम वृक्ष आयुर्वेद कहते हैं, पशु आयुर्वेद कहते हैं। इसको तो हम आगे और बढ़ाएंगे, लोगों को जागरूकता करेंगे। तो इस साल की थीम है हर दिन हर किसी के लिए आयुर्वेद, ये थीम है। इसका मतलब ये होगा कि हर किसी के लिए आयुर्वेद, उसकी आवश्यकता हम लोगों को लोगों को बताना है कि भाई आयुर्वेद केवल सीमित नहीं है, ये विज्ञान है, इस तरीके का विज्ञान है कि हर किसी के लिए उपयुक्त होगा उसके स्वास्थ्य के लिए। ये ज़रूरी नहीं होगा कि भाई जब हम बीमार पड़ते हैं तभी हमने दवा खानी चाहिए, ऐसा नहीं है। ये शास्त्र ऐसा है कि हम किस तरीके से स्वस्थ रह सकते हैं, इसकी पूरी उपयोगिता वो बताता है और आपको कैसे रहना है इसका साइंस है, इसका विज्ञान है, इसको हम आयुर्वेद बोलते हैं। केवल दवा देने में मैं व्याधि और ठीक करता हूँ उसको हम केवल आयुर्वेद नहीं बोलते हैं। तो ये एक लाइफस्टाइल हमारी कैसी होनी चाहिए इसको आयुर्वेद सिखाता है, इसको हम आयुर्वेद बोल सकते हो। यही उसकी विशेषता है। बाकी चिकित्सा शास्त्रों से इसकी ये विशेषता होगी।
बिल्कुल। आ, किस तरह के आयोजन जो है इस साल आठवें जो आयुर्वेद दिवस के अवसर पर किए गए हैं शहर में?
शहर में देखिए हम लोग हर देखिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का ये प्रोग्राम होने की वजह से जिसमें जन भागीदारी मतलब लोगों का सहभाग होना बहुत ज़रूरी है। हर सरकारी कार्यों में लोगों का सर भागीदारी होना ज़रूरी है। इसलिए लोगों के प्रति संवेदना, लोगों को संदेश नहीं जा सकता जब तक उनकी भागीदारी नहीं होती। तो मंत्रालय का कहना है कि जब तक जन भागीदारी नहीं होगी तब तक जन संदेश नहीं पहुंच सकता, ये बात है। तो इस साल हमने हमारे nagpur शहर की यदि बात करते हैं तो छः आयुर्वेदा कॉलेज है nagpur शहर में। छः आयुर्वेदा कॉलेज, हमारा एक अनुसंधान संस्थान, बहुत सारी फार्मेसियाँ, आयुर्वेद की फार्मेसियाँ हैं, फार्मास्यूटिकल्स कॉलेज है, फार्मेसी के कॉलेज है, उनको लेकर हम लोग काफ़ी आयोजन कर रहे हैं। कुछ अपने अपने क्षेत्र में, जैसे अपने अपने कॉलेजों में अलग-अलग हम गतिविधियाँ या कार्यक्रम कर सकते हैं, लेकिन हमारे का हमारे संस्थान में हमने अभी एक आयुर्वेद प्रदर्शनी का आयोजन किया, शिविरों का आयोजन किया, मेडिसिनल प्लांट्स हम वहाँ बहुत सारी जगह जाके उनका वृक्षारोपण कर रहे हैं। केवल वृक्षारोपण नहीं कर रहे तो हम उनको बता भी रहे हैं कि ये दवा या ये मेडिसिनल प्लांट्स किस बात के लिए और किस बीमारी के लिए उपयुक्त होती है, कैसी उपयुक्त होती है। ये ज़रूरी नहीं है हम उसका बड़े ढंग से इस्तेमाल कर सकते हैं तब तो फ़ायदा हो, लेकिन यदि उसका दुरुपयोग करते हैं तो ज़रूर नुकसान होगा। ये भी बात हम उन लोगों को बताते हैं। और बहुत सारी जगह पर हमने मेडिसिनल प्लांट के बारे में बताया है। ऐसी प्लांट्स हमने डोनेट की, वहाँ जाके लगाते हैं, उनको बताते हैं कि इसका फ़ायदा क्या होगा। इवन हम ये भी बात करते हैं कि किसानों के लिए आयुर्वेद, तो किसानों के लिए आयुर्वेद का मतलब ये होता है कि जो किसान अभी अपनी खेती कर रहे हैं जो हमारी फसल ले रहे पहले से ही, उसके साथ साथ यदि उसके बावजूद भी यदि पाँच दस ऐसी मेडिसिनल प्लांट्स वो यदि लगा सकते हैं तो उनका आर्थिक इसमें सवाल होता है। मेरा एक कहना है कि भाई जैसे नीम की पत्तियाँ, नीम की नींबोड़ियाँ हमारे खेत में ऐसी मतलब फैली रहती है, कोई काम नहीं उसका, लेकिन हमारे फार्मर्स खेती करने वाले लोग ये जानते नहीं हैं कि उसको कहाँ बेचा जाए, ये दवा के किस काम में आ सकता है।
बिल्कुल।
यदि उसको हम मार्केटिंग कर पाए तो हम सोच सकते हैं कि भाई बाकी और आर्थिक सहायता उनको मिल सकती है। आर्थिक सहायता के साथ साथ यदि ऐसी कुछ बीमारियाँ जैसे अर्जुन, अर्जुन की बीमारियाँ विदर्भ में बहुत सारे अर्जुन पाए जाते हैं, लेकिन बहुत सारे किसानों को, आजू बाजू के लोगों को ये मालूम नहीं था अर्जुन अर्जुन किस उपयोग में लाया जा सकता। आंवला, आंवला को तो हम जानते हैं, कुमारी हम जानते हैं, एरंड हम जानते हैं, निर्गुंडी हम जानते हैं। तो ऐसी ऐसी छोटी, जैसे गिलोय का, गिलोय का बीच में आया कि भाई कोविड के वजह से हमने गिलोय बहुत लगाना शुरू किया, जिसको हम गुड़वेल बोलते हैं, लेकिन लोगों ने इसका इतना इस्तेमाल करना शुरू किया कि उसके टॉक्सिफिकेट कुछ लोगों को मिलना शुरू हुए। तो वो चिकित्सक के देख रेख में या जिनको मालूम है उस तरीके से उसका इस्तेमाल करना चाहिए। ये दवा है और दवा को दवा के जैसे ही उसका इस्तेमाल होना बहुत ज़रूरी होगा, ऐसा मैं मानता हूँ।
बिल्कुल। आ, ये जो आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है?
इसका उद्देश्य है कि आयुर्वेद के प्रति लोगों की जन जागरूकता हो, लोगों को सही मैसेज जाए, सही संवेदना जाए। अभी आयुर्वेद दिन के उपलक्ष्य में हम पाँच नवंबर को एक आयुर्वेद रैली का आयोजन कर रहे हैं, जिसको हम एक रथ के स्वरूप में या शोभा यात्रा के रूप में मनाने जा रहे हैं। इसके साथ साथ बाइक रैली भी निकाल रहे हैं, साइकिल रैली भी निकाल रहे हैं, जिसका आ, मतलब आरंभ क्रीड़ा चौक से होगा, ईश्वर देशमुख फिजिकल एजुकेशन महाविद्यालय से होगा। वहाँ से हम निकलेंगे, मेडिकल चौक जाएंगे, मेडिकल चौक से ऊँटखाना चौक जाएंगे और ऊँटखाना से रेशिमबाग चौक होते हुए फिर हम Ishwar Deshmukh physical education college में आएंगे। तो वहाँ पर जहाँ से आरंभ होगा वहीं से समाप्त भी होगा। ये पद यात्रा का या रथ यात्रा का, इसमें हम हमारी कंसेप्ट ऐसी है कि हर कॉलेज उसमें भागीदारी हो, प्रतिभागी हो, वो अपनी अपनी थीम के अनुसार एक रथ का आयोजन करे, बाकी लोग उसमें सम्मिलित हो। हमारा ये मानना है कि कम से कम एक हज़ार लोग उसमें सम्मिलित होंगे, कॉलेज के स्टूडेंट सम्मिलित होंगे। उसके साथ साथ बाइक रैली का हमने आयोजन किया, जो कि क्रीड़ा चौक से ही आरंभ होगा और शंकर नगर तक जाएगा, शंकर नगर से फिर दीक्षा भूमि जाएगा, दीक्षा भूमि से फिर वो ऊँट खाना होते हुए इधर रेशमबाग चौक होते हुए फिर क्रीड़ा चौक में आएगा। तो इस तरीके बाइक का आयोजन किया, बाइक रैली का आयोजन किया है। उसके बाद हमने साइकिल रैली का भी आयोजन किया है, जिसका रूट और होगा। और सभी लोग एकत्रित होके क्रीड़ा चौक में आ, मतलब समाप्ति करेंगे और उसके बाद आ, ये अवेयरनेस रैली होगी जिनको हम अलग अलग स्तर पे मनाने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारे कॉम्पिटिशन लिए स्पर्धा ले रहे हैं। बहुत सारे ऐसे आयोजन हैं। रक्तदान शिविर का भी हमने आयोजन किया।
बिल्कुल।
जी।
आ, क्या आयुर्वेद के प्रति अभी भी आ, भारत में हम कह सकते हैं कि उतनी जनजागृति नहीं है, इसलिए इस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन करना पड़ रहा है? भारत में ही आयुर्वेद की जड़ें जो है भारत से ही आ, उत्पन्न हुई है, ऐसा कहा जाता है।
नहीं नहीं, देखिए ऐसा नहीं है कि आयुर्वेद की जागृति लोगों को नहीं है, भारत में नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकते। आयुर्वेद तो भारत के संस्कृति में और परंपरा में बसा हुआ है, ऐसा तो मैं कहता हूँ।
बिल्कुल।
जैसे आपने सुना होगा कि क्या भारत की संस्कृति में ऐसा नहीं कि सुबह उठ के नहाना चाहिए, अभ्यंग करना चाहिए, नस्य करना चाहिए, कर्ण पूरण करना चाहिए, स्तवन करना चाहिए, प्रभु का स्तवन करके हम बाहर निकलना चाहिए और उसके बाद जब होगा तो हम तो अब अभी भी जानते हैं ये ठंडा है, दही ठंडा है, केला ठंडा है। ठंडा है मतलब यही बात है कि वो आयुर्वेद में बता रहे हैं कि भाई ये ठंडा है मत खाओ आप, आज दही मत खाओ, आज केला मत खाओ, इसका सेवन मत करो।
हम्म।
तो यही आयुर्वेद है। ये इतना हमारे आ, मतलब रूटीन में या परंपरा में बैठा बैठ गया है कि वो अविभाज्य अंग है। हमको ये बताना है कि ये आयुर्वेद है।
बिल्कुल। आ, कई लोगों में आ, मतलब कुछ मिथ भी पाए गए हैं आयुर्वेद को लेके कि आयुर्वेद दवा से आ, क्या साइड इफेक्ट होते हैं?
हाँ, ये मिथ है। देखिए मिथ भी है, कुछ भी है। जैसा मैंने पहले ही कहा कि भाई यदि हम सही तरीके से सही दवाओं का सही समय पे सही अवस्थाओं पे यदि हम इस्तेमाल नहीं करते तो उसका तो दुरुपयोग होना ही है।
हम्म।
जैसा मैंने कहा कि गिलोय, अब लोगों को पता चला कि गिलोय तो कोविड पे बहुत अच्छा काम करती है, ठीक है। लोगों ने क्या किया कि जहाँ भी मिली, जैसे भी मिली, किसी भी अवस्था में मिली तो गिलोय को खाना शुरू कर दिया, तो इसका दुरुपयोग होगा। जैसे आयुष काढ़ा हमने पहले वितरित किया था कोविड के दौरान, लोगों ने इतना खाया तो उनको पाइल्स की कुछ बीमारियां होने की संभावना आई, वो किसी लोगों को अम्लपित्त हुआ।
बिल्कुल।
तो ये सही समय पे सही अवस्था में इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। प्रकृति महत्व है, दोषों की अवस्था पे महत्व है, व्याधियों की अवस्था पे महत्व है, उनकी पचन संस्था के उसमें महत्व है।
बिल्कुल।
तो ये तो व्याधि होने के बाद तो सारी चीज़ें लिखेंगी, लेकिन व्याधि नहीं होना चाहिए इसके लिए भी आयुर्वेद है।
बिल्कुल। आयुर्वेद दिवस के मौके पर आप क्या संदेश देना चाहोगे हमारे दर्शकों को?
दर्शकों को संदेश तो यही होगा कि भाई आयुर्वेद देश हम, आयुर्वेद दिवस हम बड़े धूमधाम से मनाते हैं और लोगों को इसकी मतलब जो अभिन्न अंग है हमारे परंपरा के अंतर्गत, संस्कृति के अंतर्गत जो बसा हुआ है, जैसा हमारा खान पान खान पान के बारे में हमको हमारी दादी जैसी बताती है, नानी जैसी बताती है, माँ जैसी बताती है, उसी तरीके से हम खाना खाते हैं। तो वो खाना खाने की पद्धतियाँ किस तरीके से आई हैं, वो आयुर्वेद में बसी हुई कि कब खाना चाहिए, कैसे बैठ के खाना चाहिए, खाने में क्या होना चाहिए, ये सब आयुर्वेद में बताया हुआ है। हम ये भूल गए कि ये भाई आयुर्वेद में बताया हुआ है, ठीक है। तो यही लोगों को हमको बताना है कि भाई ये आयुर्वेद है और उसको ये लाइफस्टाइल है, हमारी जीवन की शैली है।
बिल्कुल।
इसको छोड़ के यदि हम जीने की कोशिश करते हैं तो हम हमको ज़रूर बीमारियां होगी। और दुनिया ने इस बात को मानना शुरू कर दिया है, दुनिया इस तरफ देखना शुरू कर दिया है कि भाई भोजन की व्यवस्था क्या होनी चाहिए, आपकी उठने की व्यवस्था क्या होनी चाहिए। हम ब्रह्म मुहूर्त पे उठते हैं, सुबह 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 उठते हैं तो उसका क्या लाभ होगा, हम मेडिटेशन करते हैं उसका क्या लाभ होगा, योगा करते हैं तो उसका क्या लाभ होगा, हम लंघन करते हैं। लंघन का मतलब ये है कि पूरे पाँच पाँच दिन छः छः दिन भूखा रहना नहीं है, लंघन करना है। मतलब मुझे किसी की जो हर दिन मैं वस्तुएं खाता हूँ उसको नहीं खाना है, उसका परहेज करना है, उसको हम लंघन कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है, जो पद्धतियाँ हैं, ये हम लोगों को स्वस्थ रखने के लिए है, केवल स्वस्थ रखने के लिए नहीं है। तो हमारी मानसिक अवस्था भी ठीक करने के लिए बताया गया है, इसलिए आयुर्वेद का महत्व है। और आयुर्वेद दुनिया ने अपनाया, अभी आगे भी अपनाएंगे लोग। हमको ये बताना है कि ये आयुर्वेद है जो हम अपनाते हैं।
बिल्कुल। आयुर्वेद के अनुसार अच्छा स्वास्थ्य जो होता है शरीर, मन और आत्मा का संपूर्ण स्वास्थ्य है, ऐसा हम कह सकते हैं।
हम्म।
आयुर्वेद के अनुसार बहुत ही अच्छी जानकारी जो है आयुर्वेद दिवस के उपलक्ष्य पे डॉ .मिलिंद सूर्यवंशी इन्होंने दी है हमें।
बिल्कुल,
और इसके लिए आयुर्वेद की जनजागृति के लिए ये दिवस जो है मनाया जाता है। हर साल एक महीना आयुर्वेद दिवस के तौर पर विविध कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाता है। तो हमारे दर्शकों को आयुर्वेद दिवस के उपलक्ष्य पर जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद मैडम।
आज के कार्यक्रम में वक्त हो चला यही रुकने का। देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।